नमस्कार, आप देख रहे हैं News18 India, आपके साथ मैं हूं रवि ठाकुर। हरियाणा के सोनीपत जिले के सिंघु बॉर्डर पर नया विवाद सामने आ गया है। जिस जगह कुछ दिनों पहले एक आदमी को बर्बर तरीके से मारकर लटका दिया गया था, फिर उसी जगह पर एक आदमी का पैर तोड़ दिया गया है और इसका आरोप भी लगा है निहंग समुदाय में शामिल एक शख्स पर। पिछली बार भी हत्या का आरोप इसी समुदाय के कुछ लोगों पर लगा था, जिसके बाद गिरफ्तारी भी हुई थी। इस वारदात के बाद आरोपी को पकड़ लिया गया है और उसे पुलिस के हवाले भी कर दिया गया है। यह वही जगह है जहां किसान आंदोलन कर रहे हैं, लेकिन इसी जगह पर गुंडागर्दी की तस्वीरें बार-बार सामने आ रही हैं, क्योंकि एक बार फिर सिंघु बॉर्डर जहां पर किसानों का आंदोलन चल रहा, यह वही जगह है जहां से किसान आंदोलन की शुरुआत हुई थी। कुछ दिन पहले एक व्यक्ति की बर्बर तरीके से हत्या भी कर दी गई थी और आज एक बार फिर नया विवाद सिंघु बॉर्डर पर सामने आ गया है, जहां पर आरोप लगा है कि निहंग समुदाय के एक व्यक्ति ने एक आदमी का पैर तोड़ दिया है, उस पर हमला किया है, उसके साथ मारपीट की है। और सवाल यही उठ रहा है कि क्या किसान आंदोलन के नाम पर वहां पर यह दादागिरी चल रही है, क्योंकि हर नए हफ्ते, हर नए दिन के साथ किसान आंदोलन नए नए विवादों के साथ जुड़ता चला जा रहा है। सिंघु बॉर्डर पर जिस तरह से व्यक्ति की हत्या हुई थी, उसके बाद भी किसान आंदोलन पर सवाल उठे थे, लेकिन संयुक्त किसान मोर्चा ने इससे अपना पल्ला झाड़ लिया था। लेकिन विवाद हैं वो थमने का नाम ही नहीं ले रहे हैं।
सरदार जी था वो क्या किया हमको, वहां से मैं बाहर से आया फार्म से, वो हमसे मुर्गा मांगा। मैं बोला मुर्गा ऐसे वर्दी वाला था, ऐसे वर्दी वाला, हाँ जी।
कौन सिंह? निहंग बाबा नीले वाला निहंग बाबा।
वो बोला मुर्गा दो, मैं बोला बाबा जी मुर्गा नहीं दूंगा, मेरा गिनती के हिसाब आता है। ये पर्ची देखो मेरे को सब गिनती पे आता है, देखो ये गिनती का आता है, मैं मुर्गा नहीं दे सकता हूँ।
ड्रेस में एक व्यक्ति ने जो वहीं से आया था, उनके टेंटों से ही आया था, और उसने मुर्गे की मांग की। इसने पैसे मांगे तो इस बात पे इनकी तू तू मैं मैं कुछ होगी और उसने इसको, मनोज ने बताया कि हाथों से और डंडों से मारना शुरू कर दिया, उसको पिटाई करनी शुरू कर दी। इन बिटवीन थोड़ी देर बाद जो लड़का मुर्गे सप्लाई करने आया था मनोज, उसका भाई आ गया और वो कुछ और भी लोग इकट्ठे हो गए और उसको छुड़वाया।
और इस खबर पे और ज्यादा जानकारी के लिए दो सहयोगी मेरे साथ इस वक्त जुड़ गए हैं। अमित सिंह सिंघु बॉर्डर से हैं और दीपक गाजीपुर बॉर्डर से हैं। अमित, सबसे पहले मैं आपका रुख करूंगा क्योंकि यहीं पर यह घटना हुई। एक बार फिर किसान आंदोलन विवादों में आ गया है। कभी वहां पर एक व्यक्ति की बर्बर तरीके से हत्या कर दी जाती है और अब गुंडागर्दी देखने को मिली है। पुलिस ने इस पूरे मामले में क्या एक्शन लिया है और किसान नेताओं का क्या कुछ कहना है इस घटना पर, क्योंकि बार बार हर दिन नया विवाद सामने आ रहा है।
देखिए रवि, पिछले 11 महीने से किसान लगातार आंदोलन कर रहे हैं और और हर 10 दिन 12 दिन पर कुछ कुछ ना कुछ हो जाता है ऐसा कि सिंघू कुंडली बॉर्डर पर बैठे किसान सुर्खियों में आ जाते हैं। इस बार जो मामला सामने आया उसको लेकर हमारी संयुक्त किसान मोर्चा के नेताओं से बातचीत हुई है। अब से थोड़ी देर पहले 10 से 15 मिनट पहले उनसे हमारी बातचीत हुई है। ब्रह्म के जो कि संयुक्त किसान मोर्चा के नेता हैं, उनका साफ साफ ये कहना है कि कल जब वो स्टेज से उतर रहे थे तभी आकर उनको किसी उनके साथी ने कहा कि एक शख्स की मार एक शख्स को मारकर उसका पैर तोड़ दिया गया है। जिसके बाद उन्होंने जब तफ्तीश की तो उनको मालूम चला कि उस शख्स से एक सिख सरदार जो है वो जो कि जिन्हें निहंग कहा जाता है वो दरअसल उससे मुर्गा मांग रहे थे और वो मुर्गा नहीं दे पाया दे, दे पाया क्योंकि वो एक मजदूर था। जिसके बाद उसको मारा गया और इस तरीके से मारा गया कि उसका पैर तक टूट गया। जिसके बाद संयुक्त किसान मोर्चा के नेताओं ने जो सिख सरदार थे निहंग उनको बुलाया, उनको उनसे कहा कि ये धर्म की लड़ाई नहीं है।
जी
ब्रह्म के मुताबिक उसे बुलाकर बोला गया कि ये धर्म की लड़ाई नहीं है, ये किसानों की लड़ाई है, जत्थेबंदियों की लड़ाई है, मोर्चों की लड़ाई है, इसलिए आप लोग हम यहाँ से चले जाइए और किस, किसान आंदोलन को बदनाम ना करिए। तो इस तरीके का फिलहाल संयुक्त किसान मोर्चा के जो नेता है वो बता रहे हैं और इस पूरे मामले से अपना पल्ला जा रहा है।
जी
लेकिन ये भी हकीकत है रवि कि पिछले 11 महीने से जब से ये आंदोलन चल रहा है, सिंघू कुंडली बॉर्डर पर जो किसान नेता है वो लगातार सुर्खियों पर रहते हैं। कभी किसी की बर्बर तरीके से हत्या हो जाती है और बर्बर तरीके से हत्या कुछ दिन पहले ही हुई थी। अभी लगातार हम हम, हम अपने दर्शकों को दिखा रहे थे किस तरीके से कुंडली पुलिस ने उस पूरे मामले में तफ्तीश की थी, किस तरीके से और, और, और जैसे ही कुंडली पुलिस को इस घटना के बारे में जानकारी मिली, कुंडली पुलिस तुरंत हरकत में आई और, और हरकत में आने के बाद मामला रजिस्टर करके उस पर तफ्तीश शुरू कर दिया है। तो फिलहाल संयुक्त किसान मोर्चा के जो नेता है वो इस मामले से पल्ला झाड़ रहे हैं और वो कह रहे हैं कि जो सिख सरदार है, जो निहंग है, वो।
जी। बिल्कुल बिल्कुल, हर बार यही होता है, हर बार नया विवाद सामने आता है और संयुक्त किसान मोर्चा के नेता जो हैं तमाम विवादों से अपना पल्ला झाड़ लेते हैं। जिस पोल्ट्री फार्म के लिए मनोज काम करते हैं, वही शख्स जिसकी पिटाई है, उनके मालिक का इस पूरे मामले पर क्या कुछ कहना है, सुनिए जरा।
देनी पड़ेगा, फार्म वाले को भी देना पड़ेगा।
पंद्रह सोलह साल से अपने पास में ही
अब मेरे हाथ में देखा बीड़ी, बोला सब में वो
अपना रिक्शा चलाना अपना खुद का और वहाँ से अपना खर्चा पानी निकाल के अपना सामान खाने।
अच्छा, मुर्गे सप्लाई कहाँ तक करने जा रहा था?
मुर्गे सप्लाई बगल में सिरसा गांव है, कुंडली है, जो भी आस पड़ोस की जो एरिया है वहाँ पे अपना माल जाता है जो।
अच्छा, मुर्गा नहीं दिया तो मार दिया।
हाँ, उसी के बाद फिर इसने मारा, मारना चलो मारने के बाद भी जब हम लोग आकर के उससे पूछना शुरू किए कि भाई क्यों मारा इसने, तो बोला भाई दिक्कत करेगा तो आगे और पीटूंगा जो।
हम्म।
तो यहां पर साफ तौर से लोग सवाल यही उठा रहे हैं कि आखिरकार क्यों मारा गया, क्यों ये गुंडागर्दी बार बार वहां पर किसानों के सामने आ रही है। सीधा रुख करते हैं, दीपक गाजीपुर बॉर्डर से इस वक्त हमारे साथ बने हुए हैं। दीपक, आपसे मेरा सवाल यही है, क्योंकि जब भी नया विवाद सामने आता है किसान नेता पल्ला झाड़ लेते हैं कि हमारा इससे कोई लेना देना नहीं है, पुलिस एक्शन ले, लेकिन क्या ये आयोजकों की जिम्मेदारी नहीं बनती जो किसान आंदोलन कर रहे हैं किसानों के नाम पर, कि अगर किसी भी तरह की हिंसा होती है, किसी भी तरह की गड़बड़ी होती है तो उसकी जिम्मेदारी भी लें?
जी, जाहिर तौर पर जिम्मेदारी तो लेनी चाहिए और यही सवाल राकेश टिकैत से भी थोड़ी देर पहले हमने पूछा था, जिसमें उन्होंने कहा कि देखिए जब ये फैसले लिए जाते हैं कि किसको निलंबित करना है, किसको रखना है, ये कमेटी है 40 किसानों की कमेटी है, ये 40 वो किसान नेता हैं जो कि लगातार सरकार से पिछले महीनों बात भी करते रहे। लेकिन अभी उनका ये कहना है कि जब इस कमेटी ने योगेंद्र यादव को लेकर ये फैसला लिया तो उस दौरान वो वहां पर मौजूद नहीं थे। वहीं दूसरी बात जब मैंने उनसे पूछी कि सिंघु बॉर्डर पर एक के बाद एक इस तरह की घटनाएं सामने आ रही हैं, इस पर उनका क्या तर्क है, उनका क्या कहना है, तो उनका कहना है कि पंजाब यूनिट का ये मसला है, उनसे उनका कोई लेना देना नहीं है, पंजाब यूनिट को कह दिया गया है कि वो अपने हिसाब से इससे निपटें। तो ऐसे में जब इस तरह की बात आती है तो हर कोई पल्ला झाड़ता हुआ नजर आता है। हर आदमी कहता है कि ये मेरे बॉर्डर का मामला नहीं है, ये उसके बॉर्डर का मामला है। लेकिन बॉर्डर की स्थिति की अगर बात करें तो यहाँ पर राकेश टिकैत के जो टेंट्स हैं वो यहाँ पर लगे हुए थे, कुछ टेंट हटा दिए गए हैं क्योंकि कल सुप्रीम कोर्ट ने जिस प्रकार की टिप्पणी की थी उसमें साफ तौर पर यह कहा था कि आप आंदोलन कीजिए, आप अपनी बात रखिए, लेकिन इस तरीके से सड़क बंद करके लोगों को परेशान नहीं किया जा सकता। जिसके बाद इस तरफ के जो टेंट है मैं आपको दिखा देता हूं, ये इस तरफ के जो टेंट हैं वो नीचे के हटा दिए हैं, आगे बैरिकेड लगे हुए हैं। बैरिकेड को लेकर राकेश टिकैत का ये कहना है कि बैरिकेड उनके नहीं है, पुलिस के द्वारा लगाए गए हैं और वो चाहते हैं कि पुलिस भी इन बैरिकेड को हटा दे ताकि रास्ता खुल जाए। उन्होंने कोई रास्ता बंद नहीं किया है। तो सुप्रीम कोर्ट की टिप्पणी के बाद यहाँ पर जो कुछ छोटे बड़े टेंट है वो जरूर हटा दिए गए हैं।
जी जी साफ तौर से साफ तौर से यहां पर एक बार फिर किसान नेताओं ने इस पूरे विवाद से अपना पल्ला जो है वो झाड़ लिया है। बहुत बहुत शुक्रिया आप दोनों का तमाम जानकारी के लिए। वहीं इस मामले के सामने आने के बाद किसान आंदोलन को लेकर एक बार फिर गंभीर सवाल खड़े हो गए हैं। इससे पहले 15 अक्टूबर को निहंग समुदाय के लोगों ने लखबीर सिंह पर भी जानलेवा हमला कर दिया था। उसके दोनों हाथ पैर काट दिए गए थे। बाद में लखबीर की मौत भी हो गई। मामले की जांच कर रही पुलिस ने अब तक इस मामले में चार लोगों को गिरफ्तार किया है। पुलिस अभी भी अपनी जांच कर रही है। इसी साल 17 जून को हरियाणा के बहादुरगढ़ में मुकेश नाम के किसान को जिंदा जला दिया गया था। आरोप किसान आंदोलन से जुड़े लोगों पर लगा। लखबीर हत्या को लेकर विवाद खत्म नहीं हुआ था और अब एक और हमले ने आंदोलन को लेकर गंभीर सवाल खड़े कर दिए हैं कि किसान आंदोलन के नाम पर क्या वहां पर गुंडागर्दी हो रही है? क्यों बार-बार निहंग समुदाय के लोग कानून अपने हाथों में ले रहे हैं? कभी किसी शख्स की बर्बर तरीके से, निर्मम तरीके से हत्या कर दी जाती है और अब एक बार फिर निहंग समुदाय पर ही आरोप लगाया है कि उन्होंने एक व्यक्ति के साथ मारपीट की है, उसके पैर को तोड़ दिया है। लगातार किसान आंदोलन हर दिन नए विवाद के साथ सामने आता है और किसान नेताओं से जब इसके बारे में सवाल किए जाते हैं तो किसान नेता तमाम विवादों से, तमाम मामलों से अपना पल्ला झाड़ लेते हैं।
मुंबई क्रूज ड्रग्स केस में एनसीबी आज एक बार फिर अभिनेत्री अनन्या पांडे से पूछताछ करेगी। अनन्या पांडे को पूछताछ के लिए मुंबई में एनसीबी के जोनल मुख्यालय पहुंचने के लिए कहा गया है। एक दिन पहले भी एनसीबी ने अनन्या पांडे से करीब दो घंटे तक पूछताछ की थी। उनसे आर्यन खान से दोस्ती और व्हाट्सएप चैट में इस्तेमाल किए गए कोड वर्ड के बारे में सवाल पूछे गए हैं। इससे पहले एनसीबी ने अनन्या के घर की तलाशी भी ली और उनका मोबाइल फोन, लैपटॉप और दूसरे इलेक्ट्रॉनिक सामान जब्त कर अपने साथ ले लिए हैं। तो अनन्या पांडे से आज एक बार फिर पूछताछ होने जा रही है। कल यानी गुरुवार को दो घंटे करीब अनन्या पांडे से पूछताछ हुई है। इस पूछताछ में क्या खुलासे सामने आए, हालांकि अभी तक एनसीबी ने स्पष्ट नहीं किया है, लेकिन एक बार फिर यानी दूसरे दिन अनन्या पांडे से पूछताछ होगी। यानी अनन्या से जो कल सवाल जवाब किए गए हैं उससे एनसीबी पूरी तरह से संतुष्ट नजर नहीं आ रही है। यही वजह है कि आज एक बार फिर एनसीबी ने अनन्या पांडे को तलब किया है, क्योंकि जिस तरह से मुंबई ड्रग्स क्रूज मामले में जिस तरह से एक के बाद एक नए-नए लोगों के नाम सामने आ रहे हैं, खासकर, खासकर बॉलीवुड के जो सेलिब्रिटीज हैं उनके नाम आने के बाद यह मामला और भी ज्यादा सुर्खियों में रहने वाला है। अनन्या पांडे बॉलीवुड की नामचीन एक्ट्रेस हैं। अब उनसे दूसरे दिन एनसीबी लगातार पूछताछ कर रही है। आज पूछताछ में क्या खुलासे सामने आ, होते हैं यह भी देखने वाली बात होगी। चलिए इस खबर पे और ज्यादा अपडेट के लिए सीधा रुख करते हैं मेरे सहयोगी दिवाकर का। दिवाकर, आज दूसरे दिन अनन्या पांडे से एक बार फिर पूछताछ हो रही है, कितने बजे वहां पर पहुंचेंगी और दूसरे दिन बुलाया, यानी पहले दिन के जो सवाल जवाब हुए हैं उनसे एनसीबी अनन्या से संतुष्ट नजर नहीं आ रही है।
रवि देखिए 11 बजे का वक्त जो है जब कल अनन्या पांडे एनसीबी दफ्तर से निकली थी तब दिया गया था आज उन्हें पेश होने के लिए, लेकिन अब तक वो एनसीबी दफ्तर नहीं पहुंची हैं। मैं इस वक्त अनन्या, अनन्या के घर पे ही मौजूद हूं और अपने घर में ही मौजूद है, अभी तक यहाँ से वो निकली नहीं है। एनसीबी के अधिकारियों से हमने बात करने की कोशिश की, क्या उन्होंने कुछ वक्त मांगा है पेश होने के लिए, लेकिन एनसीबी के अधिकारी इस पर कुछ बोलने से फिलहाल कतरा रहे हैं। लेकिन जिस तरह से कल पूछताछ हुई है रवि, उसमें खास तौर पर आर्यन से दोस्ती को लेकर और साथ ही साथ जो ड्रग्स चैट हुई थी उनकी आर्यन के साथ और इसके अलावा ड्रग्स चैट में जो कोडवर्ड का इस्तेमाल हुआ था, इन तमाम चीजों पर कल उनसे पूछताछ की गई, लेकिन एनसीबी जो है उनके जवाबों से संतुष्ट नहीं हुई है।
जी। जी।
और इस पूरे इस पूरे मामले में एक ड्रग्स पेडलर को भी एनसीबी ने बीती रात हिरासत में लिया है और ये माना जा रहा है कि ये ड्रग्स पेडलर जो है अनन्या और आर्यन के बीच जो चैट हुई ड्रग्स की, उसको लेकर एक अहम कड़ी है जिसे पूछताछ इस वक्त एनसीबी के दफ्तर में चल रही है।
जी जी शुक्रिया दिवाकर।